महाराष्ट्र के चंद्रपुर के बल्लारपुर शहर में रहने वाले जय भारत चौधरी ने एक मिसाल कायम की है। पिता ट्रक चालक, घर में गरीबी की हालत, इसके बावजूद जय ने अपनी पढ़ाई के प्रति लगन और मेहनत के बल पर परिवार का ही नहीं तो पूरे जिले का नाम रोशन किया है। दरअसल जय का मानना था कि गरीब और दलित बस्तियों के बच्चों को पढ़ लिख कर एक मुकाम हासिल करना चाहिए, इसलिए जय ने अपने दोस्तों के साथ मिलकर देव फाउंडेशन नामक संस्था स्थापन की और परिसर के गरीब बच्चों को मुफ्त में शिक्षा देना शुरू कर दिया।
जय के इसी काम को देखते हुए राज्य सरकार की ओर से राजर्षि शाहू महाराज छात्रवृत्ति योजना के तहत लंदन भेजा गया और अब दुनिया भर में नामचीन एडिनबर्ग यूनिवर्सिटी स्कॉटलैंड में जय की पढ़ाई शुरू हो गई है। 24 वर्षीय जय परिसर के बुद्ध विहार में गरीब बच्चों को मुफ्त में पढ़ाता था। इसी सामाजिक सक्रियता को देखते हुए उसे लंदन वर्ल्ड यूनिवर्सिटी में उच्च शिक्षा के लिए चुना गया। जय भारत चौधरी चंद्रपुर जिले के बल्लारपुर का रहने वाला है। पिता ट्रक ड्राइवर है। सरकारी स्कूल से पढ़े जय ने कड़ी मेहनत और दृढ़ संकल्प से सफलता हासिल की है। खास बात यह है कि जय ने खुद पढ़ाई को महत्व देते हुए सफलता प्राप्त की और साथ ही परिसर के गरीब बच्चों में भी पढ़ाई के प्रति रुचि निर्माण की। चंद्रपुर जिले के बल्लारपुर शहर के बुद्ध नगर के दलित बस्ती में रहने वाले जय ने बड़ी सफलता हासिल की है। पिता भले ही एक साधारण ट्रक ड्राइवर है, लेकिन लड़के ने दृढ़ निश्चय और मेहनत के दम पर जिले का नाम बड़ा किया है। जय की दसवीं की कक्षा तक की शिक्षा बल्लारपुर के मराठी मीडियम स्कूल सर्वोदय विद्यालय में पूरी हुई है। बारहवीं हैदराबाद से और गवर्नमेंट इंजीनियरिंग कॉलेज चंद्रपुर से कंप्यूटर साइंस में डिग्री पूरी की। मराठी माध्यम से शिक्षा प्राप्त करने के कारण जय को शुरुआत में कई कठिनाइयों का सामना करना पड़ा। चूँकि घर की स्थितियां प्रतिकूल थी और शिक्षा के लिए पर्याप्त धन उपलब्ध नहीं था, इसलिए पिता ने ओवरटाइम काम करना शुरू कर दिया। वो रात दिन ट्रक चलाते थे। वो अपने माता पिता को देख रहा था जो उसके लिए काम करते थे। उसने ठान लिया कि माता पिता की मेहनत जाया नहीं जाए, इसलिए जय दिन रात पढ़ाई शुरू कर दी। अंग्रेजी भाषा में महारत हासिल की। इसी बीच जय की दोस्ती किताबों से हो गई। जय पर डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर के विचारों का प्रभाव पड़ा। वह अपने साथ समान विचारधारा वाले मित्रों को लेकर ध्येय फाउंडेशन की स्थापना की। वार्ड में पंचशील बुद्ध विहार में पंचशील अकादमी शुरू की। इस अकादमी के माध्यम से उसने 250 से अधिक बच्चों को शिक्षा के प्रति प्रेरित किया। कई युवाओं को इंग्लिश पढ़ाई और उन्हें उच्च शिक्षा का पाठ पढ़ा है। छोटे बच्चों के लिए निःशुल्क अंग्रेजी कक्षाएं ली। फाउंडेशन द्वारा उसे बुद्ध विहार में एक बड़ी लाइब्रेरी शुरू कर दी। उनकी मेहनत का फल अब मिल गया है। जय को सामाजिक शिक्षा और डेटा असमानता और समाज पर इंग्लैंड स्कॉटलैंड के विश्व प्रसिद्ध एडिनबर्ग विश्वविद्यालय में उच्च शिक्षा के लिए चुना गया है। यह विश्वविद्यालय दुनिया के शीर्ष पंद्रह विश्वविद्यालयों में से एक है। जय ने दिखा है कि दृढ़ संकल्प और कड़ी मेहनत करने की इच्छा के साथ कोई भी विपरीत परिस्थितियों में भी बड़ी से बड़ी ऊंचाइयों को हासिल कर सकता है।
जय ने अपने माता पिता की मेहनत को जाया नहीं जाने दिया। आज जय के इस कामयाबी से पूरा परिवार खुश है। माता पिता तो खुशी के मारे फूले नहीं समा रहे हैं, अपने बच्चे पर गर्व महसूस कर रहे हैं। बेटा अभी लंदन में है और रोज शाम को वीडियो कॉल कर अपने माता पिता से बात करता है। पूरा परिवार भी जय के फोन का बेसब्री से इंतजार करता है। जय भी अपनी कामयाबी का पूरा श्रेय अपने माता पिता को देता है।
शिक्षणाच्या सामर्थ्यावर विश्वास ठेवणारे पालक मिळाल्याबद्दल मी खूप आनंदी आहे. त्यांच्या अतुलनीय पाठिंब्याने आणि त्यागामुळे मला माझ्या आयुष्यात या टप्प्यावर येण्याची एक संधी मिळाली. जिद्द आणि कठोर परिश्रमाने स्वप्ने सत्यात उतरू शकतात. या गोष्टीवरती आता माझ्या आईवडिलांचा एक विश्वास झाला आहे. युनायटेड किंगडममध्ये शिक्षण शक्य करण्यात महत्त्वाची एक भूमिका बजावणाऱ्या महाराष्ट्र राज्य शिष्यवृत्तीबद्दलसुद्धा मला मनापासून एक कृतज्ञता व्यक्त करायची आहे. या शिष्यवृत्तीने केवळ माझ्या शिक्षणासाठीच नाही तर एडिनब्रा येथे राहण्याचा खर्च देखील केला आहे. माझ्यासारख्या विद्यार्थ्यांसाठी हा एक आशेचा किरण आहे. हे सिद्ध करते की आर्थिक अडथळे कितीही असले तरी ते कधीही ज्ञानाच्या शोधात एक अडथळा बनू शकत नाहीत. तर एडिनब्राला येण्यापूर्वी मी ध्येय एज्युकेशनल फाउंडेशन नावाचे एक शैक्षणिक फाउंडेशन आहे ते चालवायचो. या फाउंडेशनमध्ये मला जवळपास दोनशे पन्नासपेक्षा जास्त विद्यार्थ्यांना एक स्पोकन इंग्लिश कोर्स शिकवण्याची एक संधी मिळाली, एक एक्सपिरियन्स मिळाला. माझ्यासाठी शिक्षण हे केवळ एक वैयक्तिक प्रयत्न कधीही नव्हता. हे समाजाला एकत्रित करण्याचे सुद्धा एक साधन आहे असे मला वाटते. चांगल्या भविष्यासाठी एक पाऊलसुद्धा आहे हे एज्युकेशन. ध्येय एज्युकेशनल फाउंडेशनच्या माध्यमातून ज्यांच्याकडे संसाधनांची कमी होती आणि ज्यांना क्वालिटी एज्युकेशनचा ॲक्सेस नव्हतं तर त्यांना एज्युकेशन देण्याची ही माझी एक नेहमी एक ध्येय होता. माझ्याचसोबत पुन्हा काही आमच्याच वार्डातील किंवा आमच्या गावातील पण काही यूथ जुळले होते ज्यांनी मला खूप मदत केली आणि त्यांच्याचमुळे ही ध्येय फाउंडेशन निर्माण झाली. माझा विश्वास आहे की शिक्षणामध्ये अडथळे तोडण्याची, विषमता नष्ट करण्याची आणि आर्थिक न्याय समाजाची निर्मिती करण्यासाठी जी लागणारी एक शक्ती आहे ती आहे. ड्रायव्हरचा मुलगा होण्यापासून ते जगातील सर्वोत्तम विद्यापीठामध्ये शिक्षणा शिक शिक्षण घेण्यापर्यंतचा जो माझा प्रवास आहे.
तो या गोष्टीचा एक विश्वासाचा पुरावासुद्धा आहे.
जय ने कहा कि मुझे ऐसे पालक मिले हैं, मैं बहुत खुश हूँ। उनके अतुलनीय सहारा और त्याग के कारण मुझे इस मुकाम पर आने का मौका मिला है। जिद और कठोर परिश्रम से सपने पूरे हो सकते हैं, इस बात पर विश्वास हो गया है। यूनाइटेड किंगडम में मेरी पढ़ाई संभव करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाले महाराष्ट्र राज्य के छात्रवृत्ति के बारे में भी मैं कृतज्ञता व्यक्त करता हूँ। इस छात्रवृत्ति के कारण मेरे पढ़ाई का ही नहीं तो मेरे रहने का भी खर्चा उठाया है। यहाँ आने के पहले मैं ध्येय फाउंडेशन नामक संस्था चलाता था। स्पोकन इंग्लिश कोर्स पढ़ाने का मौका मिला। मेरे लिए शिक्षा सिर्फ मेरे तक ही सीमित है, ऐसा मुझे कभी नहीं लगा। ये समाज को एकत्रित करने का एक साधन भी है। संस्था के माध्यम से हम गरीब बच्चों को पढ़ाने का काम करते थे।
मेरे को सर उसको पढ़ाई के लिए बहुत सी स्ट्रगल करना पड़ा। पहले तो वो मराठी मीडियम से ही पढ़ा है, महात्मा गांधी विद्यालय से बल्लारपुर, बल्लारपुर से पढ़ा है वो पहले। उसके बाद में सर्वोदय विद्यालय में पढ़ाई हो गई दसवीं तक, और दसवीं के बाद वो हैदराबाद में पढ़ा, श्री चैतन्य कॉलेज में। श्री श्री चैतन्य में पढ़ने के बाद उसके अच्छे परसेंटेज मिले, नाइन पॉइंट पॉइंट फाइव या नाइन पॉइंट एट कुछ तो भी है। उसके बाद में इंजीनियरिंग किया चंद्रपुर से, वहाँ से भी उसको अच्छे पढ़ाई में मार्क्स है। पूरा टोटल कुछ तो भी नाइन पॉइंट एट कुछ तो भी है। बहुत से छोटे बच्चों को जो कॉलेज कॉलेज के स्टूडेंट हैं उनको इंग्लिश पढ़ा पढ़ाता था, इंग्लिश स्पीकिंग के कोर्स ले कोर्स लेता था वो। बहुत से वो कोई कोई जो इंटरव्यू क्रैक नहीं करते क्या, उसके लिए वो वो बताता था कि बाबा कैसे करना है इंटरव्यू क्रैक, इसके बारे में कैसी इंग्लिश तुमको बात करना है, कैसी यानी कोई को कोते कोते कोई कोई क्वेश्चन कैसी पूछे जाते हैं, इसके बारे में उनको सब बताता था। और अभी वो कुछ कुछ उनके दोस्त जो लोग हैं वो अभी अच्छे जॉब पे है, और अपने साथ में भी कुछ दोस्तों को लगाया है जॉब पे, अभी वो जॉब अच्छे से कर रहे हैं सर। मेरे को उसके लिए सर बहुत स्ट्रगल करना पड़ा, बहुत रात दिन मेहनत करके बहुत से पैसे जुटा के रखा उसके लिए, और वो पैसे आज उसके काम में आए बस।
INBCN news के लिए चंद्रपुर से सुनील ताड़ी की रिपोर्ट।